Dear students and dear viewers, Vande Mataram to all of you. As you know, this lecture is belonging to NCERT English textbook from BEEHIVE for 9th standard and this is related for grammar portion. बच्चों, आपके सामने आज जो मैं पार्ट लेकर के आई हूँ आपके 9th standard book chapter 6 MY CHILDHOOD से इसका आंसर क्वेश्चन मैं पहले वीडियो में इसके फर्स्ट पार्ट में आपके सामने दे चुकी हूँ। और अब जो मैं आपके लेके आई हूँ तो उसी लेसन के जो ग्रामर पोर्शन है उसको लेकर के आई हूँ, जिसे मैं आपको आपके पार्ट से ही, आपके लेसन से ही जो कुछ भी है उसे उस ग्रामर को समझाऊंगी। यह लेसन जो है, यह lecture जो है तो 9th standard के बच्चों के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, बट इसमें ग्रामर है तो ग्रामर तो सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। पार्ट में से कुछ भी दिया हो, आपके कंपटीशन एग्जाम में पार्ट के अंदर से ही ग्रामर्स पूछे जाते हैं, तो आप उनको जो और एक्स्ट्रा हैं दूसरे लोग भी हैं इस वीडियो से अपना अपने आप को प्रॉफिट प्राप्त कर सकते हैं, आप बेनिफिट भी ले सकते हैं इससे और आगे समझने का प्रयास भी कर सकते हैं। तो आपको यदि समझ में आता है हमारा ये lecture तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगता है। तो चलिए हम आपको आपके सामने लेकर के आए हैं आज जो पार्ट हमारा हमने बताया ग्रामर पोर्शन से है, तो ग्रामर में से जो पार्ट दिया गया है अब है आपका thinking about thinking about language. Thinking about language, हम लैंग्वेज की चर्चा करेंगे तो आप तो जानते ही हैं लैंग्वेज जो होता है ग्रामर, ग्रामर जो बना हुआ है हमारे लैंग्वेज से ही बना है, भाषा का ही विषय होता है। यदि हमें ग्रामर का अच्छा नॉलेज नहीं होता है तो हम किसी भी लैंग्वेज को अच्छी तरह से पढ़ नहीं सकते और ना समझ सकते हैं, फिर हम अपनी भाषा का आदान प्रदान भी करना नहीं समझ पाएंगे। तो चलिए हम चलते हैं आपके जो इस पार्ट में लेकर के आए हैं। आप यदि 9th standard के बच्चे हैं तो आप अपनी BEEHIVE बुक को lesson-6 के ग्रामर पोर्शन को खोल करके ओपन करके बैठ जाइए और उनमें से आपका क्वेश्चन नंबर 1 दिया है। ग्रामर पोर्शन में आएंगे आप, ग्रामर पोर्शन में दिया है find the sentences in a text where their words occur. जहाँ मतलब आपको इन शब्द जो नीचे शब्द दिए हैं, ये शब्द दिया है, ये है, ये है, ये है, ये, ये सारे शब्द हैं, इन शब्दों को सेंटेंस में से ढूंढना। कहाँ से ढूंढना? आपके टेक्स्ट बुक से, जो आपने पाठ पढ़ा है उन पाठ में से इन शब्दों को ढूंढ करके उनके सेंटेंसेस को पूरा करना है।
तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं इरप्ट। इरप्ट यानी क्या होता है? इरप्ट, इरप्ट यानी होतना, होता है फूटना या विस्फोट करना। आप ओरल देख करके यदि ओरल सुनेंगे तो समझ में आए। इरप्ट यानी फूटना या विस्फोट करना। फिर दूसरा है आपका सर्ज। सर्ज यानी होता है तरंगे, तरंग, सर्ज यानी तरंग। फिर ट्रेस, ट्रेस यानी आप जानते हैं कि सुराग होता है या खोजना होता है, किसी को बड़े, अ, एक सुराग के तहत खोजना, वो ट्रेस कहलाता है, ठीक है ना। फिर है, फिर है आपका अनडिस्टिंग्विश्ड। अनडिस्टिंग्विश्ड, इसको यदि आप डिक्शनरी में ढूंढेंगे तो सबसे पहले आपको ढूंढना पड़ेगा, अ, डिस्टिंग्विश्ड। डिस्टिंग्विश्ड, डिस्टिंग्विश्ड यानी ढूंढेंगे तो इसके यानी होता है विशिष्ट, विशिष्ट होता है, तो इसके यानी निषिद्ध कर सकते हैं, ये निषिद्ध, इसका अर्थ होगा निषिद्ध। फिर कैजुअलिटी, कैजुअलिटी मीन्स होता है आपका आपात या दुर्घटना, आपात या दुर्घटना। देखिए हर एक चीज़ मैं आपको लिख के नहीं बता रही, ओरल बता रही हूँ, तो ओरल आप सुनेंगे तो समझ में आएगा, एक बार अच्छे से समझिए। इरप्ट फूटना या विस्फोट, सर्ज यानी तरंग, ट्रेस यानी सुराग, अनडिस्टिंग्विश्ड यानी निषिद्ध और कैजुअलिटी यानी दुर्घटना या आपात। अब चलते हैं इसको ढूंढने। तो हम आपके जो पाठ में से है, पाठ में से लेकर के आए हैं इन शब्दों का पाठ में वो सेंटेंसेस लिखना है इसके अकॉर्डिंग। तो सेंटेंस है, a sudden demand for tamarind seeds erupted in the market, यानी कि टैमरिंड का जो मूल्य था, डिमांड थी, मांग थी, वो क्या हुई, एकाएक फूट पड़ी, एकाएक उछाल मार दी। फिर दूसरे में आपका आया है सर्ज, ये I can still feel the surge of pride in earning my own money for the first time, ये भी उससे लिया गया है, हमने आपके पार्ट से सर्च करके लिखा हुआ है। आगे चलते हैं हम, आगे इसी तरह से आपका जो आया है, आपका आगे का जो आया था पाठ और ट्रेस था, जो शब्द आया था ट्रेस था। I would later attempt to trace in the headlines in the Dinamani, वो ढूंढा करते थे उसको, ट्रेस उस सुराग को दिनामणि अखबार में ढूंढा करते थे। दूसरा शब्द आया है अनडिस्टिंग्विश्ड लुक्स, यानी I was a short boy with rather undistinguished looks, यानी कि वो, अ, निषिद्ध टाइप के दिखा करते थे, छोटे से बच्चे थे इस तरह से लुक में। और नेक्स्ट जो हमारा है casualty, the first casualty came in the from the of suspension of the train halt Rameswaram station. तो इस तरह के सेंटेंसेस थर्ड आपके पांच सेंटेंसेस जो शब्द दिए गए हैं ढूंढ करके रख दिए गए हैं। और आगे दे रहा है, आगे इसी में से देता है, तो आप अपने बुक्स को जरूर ध्यान से देखिए। Look these words of the dictionary with which gives examples of how they are used. Now answer the following question. कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, इन शब्दों का अर्थ आपको समझा दिया गया है। इन शब्दों को आप डिक्शनरी में ढूंढ करके जो क्वेश्चन दिया गया है उस क्वेश्चन को आप स्वयं करने का, ये आपके लिए प्रैक्टिकल दिया जा रहा है, प्रयोग दिया जा रहा है, क्रियात्मक कार्य दिया जा रहा है, वो जरूर करने का प्रयास करेंगे। चलिए हम आगे चलते हैं। आगे इसी में से कुछ और आया है आपके, तो आगे आपका जो पाठ आ रहा है वो पाठ में से जो क्वेश्चन आ रहा है तो क्वेश्चन दे रहा है कि एक, एक शब्द दिया गया है आपको, उसमें से प्रीफिक्स समझाया गया है और प्रीफिक्स को समझा करके शब्द जो बताया गया है उनमें से कुछ शब्द नीचे दिए गए हैं जिनमें से आपको प्रीफिक्स का यूज करना है। कौन कौन से प्रीफिक्स यूज करना है आपको, अन, उनमें से यूज जो करने हैं आपको हैं वो un, in, ill, ir and im. ये प्रीफिक्स यूज करके इन शब्दों को बनाना है, इन शब्दों को आपको पूरा का पूरा बनाना। आप जानते हैं नाउ फॉर्म यानी कि अब from the opposite of the words below by prefixing un, in, ill, ir, im in the words given. जो नीचे दिए गए हैं इन शब्दों का प्रयोग करके आपको इनका अपोजिट बनाना है, यानी कि किसी का जब अर्थ साकार होता है तो उसका अर्थ, अ, जो ना, यानी कि, अ, जो प्रीफिक्स इनका प्रयोग किया जाता है, ये प्रीफिक्स आपके सामने जो बताए गए हैं इन प्रीफिक्स का यूज करके उस सेंटेंस का भाव नकारात्मक हो जाता है, वो नकारात्मक भाव आपके सामने दिया जा रहा है, वो चीज़ हम आपको समझाते हैं। एडिक्वेट, एडिक्वेट, एडिक्वेट यानी होता है पर्याप्त, एडिक्वेट यानी होता है पर्याप्त। इनमें हम लगाएंगे अन, इस, सॉरी इसमें लगाएंगे इन, इनमें लगाएंगे इन, ठीक। नेक्स्ट है हमारा डिमांडिंग। डिमांडिंग का मतलब होता है मांग, तो डिमांडिंग में लगाएंगे अन, इसमें लगाएंगे अन। देखिए ओरल सुनने का ज़्यादा प्रयास करिएगा, ओरल सुनने का ज़्यादा प्रयास करिएगा, तो उसी को लगाएंगे इसमें इन, दूसरे वाले में अन। तीसरा है पैट्रियोटिक। पैट्रियोटिक यानी होता है देशभक्त, तो इसमें भी लगाएंगे आप अन, अनपैट्रियोटिक। पैट्रियोटिक यानी देशभक्त नहीं। लॉजिकल, लॉजिकल का मतलब होता है तार्किक, तो इसमें लगाएंगे हम इन, इनमें लगाएंगे इन, ठीक। फिर है हमारा एक्सेप्टेबल, एक्सेप्टेबल में लगाएंगे हम, एक्सेप्टेबल जो है हमारा इसमें लगाएंगे एक्सेप्टेबल यानी स्वीकार, तो इसमें हम लगाएंगे अन, अस्वीकार, इसमें लगाएंगे अन। एक्टिव, एक्टिव यानी सक्रिय, तो इसमें हम लगाएंगे इनएक्टिव, इन, इन लगाएंगे निष्क्रिय, ठीक। अगला है डिस्प्यूटेड, डिस्प्यूटेड तो डिस्प्यूटेड में हम लगाएंगे अन, विवादित, डिस्प्यूटेड यानी विवादित, तो इसमें हम लगाएंगे, क्या लगा रहे हैं, अन, तो निर्विवाद, ठीक, अन लगा रहे हैं। फिर है लीगल, लीगल में लीगल यानी वैध, तो इसमें हम लगाएंगे ill, I L, I L लगाएंगे, ठीक। फिर है रेगुलर, रेगुलर यानी हो रहा है नियमित, तो नियमित रेगुलर हो रहा है तो इसमें लगाएंगे इर, आई आर, ठीक। फिर है ट्रू, ट्रू का मतलब होता है सत्य, ठीक, तो ट्रू में लगाएंगे अन, ट्रू में लगाएंगे अन, ठीक। फिर है एक्सेसिबल, एक्सेसिबल, एक्सेसिबल में हम लगाएंगे इन, एक्सेसिबल में लगाएंगे इन, इसका मतलब होता है सुलभ, इसमें लगा रहे हैं इन, इसका मतलब होता है सुलभ, तो सुलभ का क्या हो जाएगा, दुर्गम। रिस्पॉन्सिबल, रिस्पॉन्सिबल, रिस्पॉन्सिबल में भी लगाएंगे हम इर, ठीक, ये। अब फिर टॉलरेंट, टॉलरेंट का मतलब हो रहा है आपका सहनशील या सहिष्णु, तो इसमें लग जाएगा आपका इन, इनमें इसमें लग जाएगा इन, इनटॉलरेंट यानी असहिष्णु। फिर है आपका परमानेंट, परमानेंट का मतलब हो रहा है स्थायी या स्थिर, तो इसमें हम लगाएंगे अनपरमान, अन, इसमें लगा देंगे अन, ठीक। फिर है कोहेरेंट, कोहेरेंट, कोहेरेंट का मतलब होता है सुसंगत, तो इसमें लगाएंगे इन, इसमें लगाएंगे इन कोहेरेंट। इनकोहेरेंट का मतलब होता है बेतुका। पॉसिबल, पॉसिबल का बहुत सरल है, आप सभी जानते हैं, इसमें लगाएंगे हम इम्पॉसिबल, ठीक, इम्पॉसिबल, ठीक, इसमें इम्पॉसिबल लगाएंगे, ठीक। तो इस तरह से आपका हो गया, आपने पढ़ा कि कौन सा प्रीफिक्स कैसे लगाया जाता है, कैसे यूज किया जाता है, आपने प्रीफिक्स को पूरा पढ़ा, ठीक। अब आगे चलते हैं। आगे अब आया आपका मेन जो ग्रामर हम पढ़ाना चाह रहे हैं वो आपके सामने आ गया है, पैसिव वॉइस। आपके बुक में आपका जो बुक यदि लेके बैठे होंगे उसमें से पैसिव वॉइस दिया है, और पैसिव वॉइस में आपके लिखा हुआ है सेवेंटी सिक्स पृष्ठ पे आप देखेंगे तो उसमें लिखा है study this sentences, my parents were regarded as an ideal couple, ऐसे सेंटेंसेस दिए हुए हैं। फिर इन सेंटेंसेस को पूरा एक्सप्लेन करके बताया गया है। तो जो एक्सप्लेन किया गया है मैं उसको आपको यहाँ पे बताती हूँ कि वॉइस क्या होती है। वॉइस में हमेशा आप जानते हैं कि वॉइस जो होती है तो जो हमारे टेंस होते हैं, तीन टेंस होते हैं, तीन के चार चार पार्ट होते हैं, और चारों पार्ट में से जो लास्ट के टेंसेस होते हैं, जो लास्ट के टेंसेस होते हैं present perfect continuous tense, past perfect continuous tense और फ्यूचर के दो, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, इनको हटा करके आठ टेंसेस की वॉइस बनाई जाती है। सिंपल सरल जो सकारात्मक हम आते हैं अफर्मेटिव सेंटेंसेस के।
जो हमारे सिंपल सेंटेंसेस है उनके में से आता है आपका assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence, exclamatory sentences और ऑब्जेक्टिव सेंटेंसेस। पांच प्रकार के हमने सेंटेंसेस आपको बताए हैं और पूरी वॉइस को अच्छे ढंग से पढ़ा करके हमने अपने इसी चैनल के English Study with RN में बहुत अच्छी तरह से वॉइस को पूरा अच्छी तरह से एक्सप्लेन करके अच्छी तरह से बताया गया है। तो हमारे आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, वॉइस को अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा, तब आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा, ज़रूर समझ में आ जाएगा। तो यहाँ एक बार और हम रिपीट करते हैं कि हमेशा क्या होता है, टेंस जैसा टेंस होता है टेंस के अकॉर्डिंग हम उसमें से हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं और मेन वर्ब जो होता है मेन वर्ब का पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म यानी मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया जाता है। इस तरह से वॉइस बनाई जाती है। तो इसमें आपके बहुत सिंपल सा दिया है, इसमें जो सेंटेंसेस आपके पार्ट में दिया गया है तो बहुत है सिंपल सा है, उसी को हम आपके सामने चेंज करके बता रहे हैं। तो इसमें दे रहा है rewrite the sentences below changing the verbs in brackets. क्या लिखा हुआ है, brackets into the passive form, है ना। आपको पैसिव फॉर्म ही दिया गया है इसमें, आपको कर्ता को कर्म, कर्म को कर्ता, ऐसा कुछ इसमें नहीं बनाना है अलग से। इसमें से जो सेंटेंस दिया है और सेंटेंस के ब्रैकेट, ब्रैकेट में जो दिया गया है उसी को आपको चेंज करके पैसिव वॉइस का वर्ब यूज करना है, पैसिव वॉइस का वर्ब यूज करना है। एस जो देखिए पैसिव वॉइस दे रहा है, पहले एक्टिव देख लेते हैं, ये हमारा एक्टिव वॉइस है तो एक्टिव वॉइस का हम पहले देख लेते हैं। तो in yesterday's competitions the prizes give away by the principal, away the principal. देखिए इसमें क्या दिया है, ये एक्टिव वॉइस है, एक्टिव वॉइस इसमें क्या दिया है, in yesterday's competition the prizes give away by the principal. आप सबसे पहले हमको ये पहचानना है, क्या पहचानना है कि ये कौन सा टेंस का है, है ना। तो ये, ये लगा यस्टरडे, तो यस्टरडे हो गया हमारा किस टेंस का हो रहा है, पास्ट इंडिफिनिट टेंस का, है ना, पास्ट इंडिफिनिट टेंस का। तो पास्ट इंडिफिनिट टेंस का हम कौन सा ऑक्सिलरी वर्ब यूज करते हैं, वॉज वर। जब वॉज वर यूज करते हैं तो आगे देखिए हमारा पैसिव कंप्लीट होता है। In yesterday's competition the prizes, competition the prizes were, अब देखो इस पे क्या लगा, were given away by the principal. क्या चेंज किया है, गिव अवे को गिवन अवे, उसके पहले इसके अकॉर्डिंग लगाया गया है वर, और इसके according past past indefinite tense का मान करके पास्ट इंडिफिनिट टेंस का शो हो रहा है, इसलिए वॉज लगा, वर लगा करके given away by the principal, ये चेंज किया गया है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते हैं, दूसरा सेंटेंस देखेंगे आप। दूसरा सेंटेंस, In spite of financial difficulties the labourers pay on the on time, ठीक, on time. In spite of financial difficulties the labourers pay on time. तो इसका देखिए चेंज क्या करना है इसमें देखेंगे आप। डिफिकल्टीज द लेबरर्स पे, यहाँ पे इसको चेंज करना है, इसको बदलना है और इसके अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग आपको क्या लगाना है, मे एक्सोलरी वर्ब्स। तो एक्सोलरी वर्ब्स इसमें क्या लग रहा है, सबसे पहले हमें इसके सेंस में जाना है। तो सेंस हमारा क्या कह रहा है कि ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस का ही सेंटेंस है। In spite of financial difficulties the labourer were, the labourer, labourers were paid. तो क्या हुआ है, were paid on time, were paid on time, ठीक। नेक्स्ट में हम चलते हैं, चलिए आपको साथ, यानी इसके अकॉर्डिंग ये बना, लेबरर्स के अकॉर्डिंग क्या लगा, वर पेड, वर पेड यहाँ पे यूज किया गया, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, on Republic Day the vehicles not allow beyond this point. Vehicle यानी वाहन, रिपब्लिक डे गणतंत्र दिवस में इस, इस पॉइंट में, इस स्थान पर व्हीकल्स अलाउड नहीं किए जाते हैं। तो on Republic Day vehicles were not allowed, vehicles were not allowed beyond this point, ठीक। ये तो आपको समझ में आ गया ये भी। अब नेक्स्ट फोर्थ देखेंगे, second hand books buy and sell on the payment every Saturday. तो अब इसकी पैसिव क्या बनेगी, सेकेंड हैंड बुक्स यानी कि यूजेस बुक्स कहलाती हैं, वो एक, एक बार यूज की जाती, की गई बुक होती हैं। एक बार कोई भी वस्तु यूज की जाती है तो जब उसे हम सेल या बाय करते हैं वो सेकेंड हैंड कहलाती है। तो जैसे आपने नया न्यू मोबाइल खरीदा, उसको कुछ दिनों तक यूज किया, जब दूसरे को आप स्वयं सेल करोगे तो सेकेंड हैंड आपका प्रोडक्ट माना जाएगा। तो इसी तरह से second hand books buy and sell on the payment every Saturday, यानी कि एवरी सैटरडे को सेकेंड हैंड बुक्स बेची और खरीदी जाती हैं। तो इसमें हमें क्या चेंज करना है, ये इसके अकॉर्डिंग चलना है और बुक्स के अकॉर्डिंग, तो सेंटेंस के अकॉर्डिंग चलना। सेंटेंस किसका है, तो जाती हैं, ऐसा बेची करके जाती हैं, तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट को शो कर रहा है। तो second hand books are bought and sold on the pavement every Saturday, ठीक। आपको समझ में आ गया यहाँ पे क्या किया गया, एक्सोलरी वर्ब्स आर लगाया गया, बाय को बॉट किया गया एंड सेल को सोल्ड किया गया। ये सरल शब्दों में ऐसे आप समझते चलिए, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, Election to the Lok Sabha hold every five years, यानी लोकसभा का चुनाव जो है तो प्रत्येक पाँच वर्ष में होता है, ठीक है ना। तो इसमें क्या लगाएंगे, लोकसभा चूंकि, अ, इलेक्शंस है, इलेक्शंस ऑफ द लोकसभा, ये पूरा का पूरा है आपका Subject माना जाएगा। तो elections to the Lok Sabha are held every, are held, hold का क्या हो गया है आपका हेल्ड, ठीक। और ऑक्सिलरी वर्ब्स क्या लगा, आर लग गया इस पे, एवरी फाइव ईयर्स, ठीक। ये भी आपका कंप्लीट हो गया, यहाँ पे चेंज हुआ, आर लगा एंड, uh, हेल्ड, होल्ड का हेल्ड किया गया, ठीक। ये आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट चलते हैं। Our national anthem compose Rabindranath Tagore. राष्ट्रीय गान जो हमारा है नेशनल एंथम, तो किसने गाया है? तो our national anthem was composed, इसमें गाया गया है, गाया गया था, है ना। तो ये पास्ट को शो कर रहा है इसलिए वॉज लगा, और कंपोज्ड, कंपोज का कंपोज्ड हो गया है, तो कंपोज्ड बाय रविन्द्रनाथ टैगोर, ठीक। अब एक क्वेश्चन मैं आपके लिए दे रही हूँ, यदि आप बुक पढ़ते होंगे, बुक पढ़ने के शौकीन होंगे और बुक को अच्छी तरह से पढ़ा होगा तो आपको इसका आंसर इसी बुक में मिल जाएगा। इस, इस क्वेश्चन का आंसर आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना है। दूसरे का तो नहीं पता, लेकिन जो हमारे क्लास के बच्चे हैं वो ज़रूर इसका रिप्लाई हमको हमारे कमेंट सेक्शन में करेंगे। My parents regard as an ideal couple, यदि जो बच्चा इसका आंसर नहीं देगा तो मैं समझ लूँगी कि वो बच्चा बिल्कुल भी नहीं पढ़ता है। तो जो हमारे क्लास के बच्चे हैं उसका आंसर ज़रूर देंगे। तो मैं एक बार और क्वेश्चन सुन लीजिए आप, my parents regard as an ideal couple, इसका आंसर आपको हमारे कमेंट सेक्शन में देना है। इसका आंसर आपको हमारे कमेंट सेक्शन में देना है, कमेंट में आपको इसका आंसर बताना है, ठीक। अब चलते हैं आगे। आगे एक पाठ आया है, एक हम कह सकते हैं कि छोटा सा अनसीन पैसेज है, अनसीन पैसेज पैराग्राफ है। आपके जो बुक है, बुक में देखेंगे लिखा है rewrite the paragraph below using the correct form of the verb given in the brackets. In the brackets यानी आपके इस पाठ में कुछ ब्रैकेट्स दिए गए हैं, जैसे यहाँ पे दिख रहा है आपका ब्रैकेट, आपका ब्रैकेट दिखा, यहाँ पे दिख रहा है, और देखेंगे जब पढ़ाएंगे तो ब्रैकेट आपके आएंगे, यहाँ पे दिख रहा है। अब इन ब्रैकेट में क्या कह रहा है कि रीराइट द पैराग्राफ बिलो, नीचे दिए गए पैराग्राफ को using the correct form of the verb, correct form of the verb. अभी हम तीन videos correct form of the verb का ही पढ़ाए हैं कि पैराग्राफ को जब अपन फिलअप करते हैं तो उसमें वर्ब को कैसे करेक्ट किया जाता है वो मैं बताई हूँ उसमें भी और इसमें भी बताऊंगी।
Form of the verbs given in the brackets, जो ब्रैकेट में दिए गए हैं उन्हीं को आपको सही करना है, ठीक। तो चलिए पहले सही कर लेते हैं, फिर इसका हम आपको इसका जो है सेंस और इसका अर्थ जो है बता देते हैं, साथ में चलते हैं। Nari Contractor was the captain and the opening batsman for India in nineteen sixteen sixty, यानी कि 1960 में नारी कॉन्ट्रैक्टर नाम के कैप्टन भारत के क्रिकेट के कैप्टन थे, जो सलामी बल्लेबाज थे, भारत के सलामी बल्लेबाज थे। The Indian cricket team went on a tour to West Indies in 1962। भारतीय क्रिकेट टीम उन्नीस सौ बासठ में वेस्ट इंडीज टूर पर गई। In a match against Barbados in Bridgetown, उनका मैच जो था तो बारबाडोस ब्रिजटाउन में, बारबो बारबाडोस ब्रिजटाउन के विरुद्ध था, ठीक। नारी कॉन्ट्रैक्टर सीरियसली, अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आपका क्या लगा हुआ है, ब्रैकेट है, ठीक, यहाँ पे ब्रैकेट दिया है, तो यहाँ पे जो ब्रैकेट दिया गया है यहीं पे सुधार करना है आपको। ओरल सुनते चलेंगे और इसको फिलअप करते चलेंगे। Nari Contractor was seriously injured, injured तो यहाँ वॉज लगा, यहाँ वॉज भी लगा सकते हैं और वॉज का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे आप वॉज, वॉज लगा सकते हैं या तो गॉट भी लगा सकते हैं, गॉट का भी यूज कर सकते हैं। तो Nari Contractor was seriously injured, injured को क्या करेंगे, इंजर्ड कर देंगे, एंड कैलॉप्स्ड, कैलॉप्स्ड, ठीक। Nari Contractor was seriously injured and collapsed, यानी कि नारी कॉन्ट्रैक्टर जो थे तो वह घायल, मुख्य सीरियसली यानी गंभीर रूप से घायल हो गए और ढह गए। In those days helmets, helmets were not worn, यहाँ पे लगाएंगे हेलमेट्स वर, ठीक, यहाँ लगाएंगे helmets were not worn, W O R N कर देंगे वॉर्न, यहाँ वर वॉर्न, ठीक, यहाँ पे हम करते जा रहे हैं कंप्लीट, ठीक है ना। तो ये, ये लगाएंगे, यहाँ लग गया आपका those days helmets were not worn, यानी उन समय में हेलमेट नहीं पहने जाते थे। कॉन्ट्रैक्टर वॉज हिट, अब यहाँ पे फिर से आया तो कॉन्ट्रैक्टर वॉज लगाएंगे यहाँ पे, यहाँ पे हम लगा देंगे was. Contractor was hit on the head by a bouncer from Charlie Griffiths, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्टर थे, नारी कॉन्ट्रैक्टर थे, तो वे किसके द्वारा, किसके बाउंस के द्वारा हिट किए गए, चार्ली ग्रिफिथ के गेंद के द्वारा वो हिट मार पिट, पिट गए, लग गया, उनको चोट आ गई।
Contractor's is contractor's skull fracture, fracture हो गया यहाँ पे, तो कॉन्ट्रैक्टर्स स्कल वॉज, यहाँ भी क्या लगाएंगे हम, यहाँ पे भी वॉज का यूज करेंगे। Contractors was skull fractured, fractured कर देंगे, फ्रैक्चर में डी लगा देंगे, फ्रैक्चर्ड है ना, ये हो जाएगा। फिर आपका आता है fractured. The entire, the entire team deeply concern, तो the entire team was, entire team यहाँ पे लगाएंगे हम was, entire team was deeply concerned, यानी कि पूरी टीम जो थी तो चिंतित हुई। The West Indies players were worried, यहाँ पे लगाएंगे were, W E R E were, worried, I E D लगा देंगे वरीड। फिर कॉन्ट्रैक्टर्स, कॉन, फ्रैंक बेल, यहाँ से चलते हैं worried. Contractors, contractor was rushed to hospital, contractor को वाज यहाँ लगाएंगे, यहाँ भी वॉज का यूज, वॉज रश्ड, रस है तो डी लगा के रश्ड टू हॉस्पिटल, यानी कि उन्हें हॉस्पिटल ले जाया गया। The he, he was, he was a accompanied, I E D कर देंगे और वाज लगा देंगे यहाँ पे। He was accompanied Frank, Frank Worrell, यानी कि वो उनका साथ Frank Worrell the captain of the West Indies team, West Indies team के कैप्टन ने उनका साथ दिया। Blood, blood was, blood was donated by the West Indies players, West Indies player के द्वारा ब्लड डोनेट किया गया। Thanks to the timely help, समय पर हेल्प करने के लिए धन्यवाद। Contractors, sorry, contractor was, contractors was saved, contractors was saved. Nowadays helmets are, ठीक है ना, helmets are routinely used, routinely used against bowlers, आजकल ऐसा यूज किया जाता है। तो ये आपको यदि लिख, लिखा हुआ हमारा बताया हुआ समझ में नहीं आ रहा है, ओरल सुनते चलेंगे तभी आपको समझ में आएगा और इसको फिलअप कर लेंगे, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। एक हमारा पैराग्राफ और दिया गया है, उसकी ओर हम बढ़ते हैं, उसको भी इसी तरह समझाना है, उसमें भी इसी आपको सेंटेंसेस के वर्ब को करेक्ट करना है, सेंटेंस के वर्ब को करेक्ट करना है, ठीक। तो चलते हैं। वेजिटेबल ऑयल मेक दिया है तो यहाँ पे होगा मेड, सेकेंड फॉर्म लगेगा, यहाँ हो जाएगा मेड आपका, यहाँ पे होता है मेड, ठीक। Vegetable oil made from seeds and fruits of many plants growing all over the world. From tiny schemes seeds to big juicy coconut, coconut फिर ऑयल प्रोडक्ट, ऑयल प्रोडक्ट दिया हुआ है यहाँ पे, तो आप हो जाएगा ऑयल प्रोड्यूस्ड, यहाँ पे थर्ड फॉर्म लगा देंगे, सेकेंड फॉर्म लगे, oil produced from cotton seeds, groundnuts, soybeans and sunflower seeds. Olive oil, olive oil used, यहाँ पे यूज्ड लगाएंगे, olive oil used for cooking, salad, dressing etcetera. Olive, olives, olives जो है तो यहाँ पे हो जाएगा olives are, olives are second, यहाँ पे हो जाएगा second from the trees and gather, gather के स्थान पे हो जाएगा आपका गेदर्ड, यहाँ पे हो जाएगा gathered, gathered up usually by hand. The olives grounded हो जाएगा, olives are grounded, olives are grounded, grounded a thick paste which is spread onto special mat. Then the mats, then the mats are, यहाँ पे क्या हो जाएगा, then the mats are lowered, mats are यहाँ पे हम लिख देते हैं, लगेगा आर लॉयड, ईडी लगा देंगे, lowered on the pressing machine which will gently squeeze them to produce olive oil. तो यहाँ पर इस तरह से आपका सेंटेंस भी करेक्ट हो गया है। और इसका, इसका यदि हिंदी और रूपांतरण आपको चाहिए, इसका अर्थ चाहिए तो सुनना यदि चाहें तो हम जल्दी से बता देते हैं आपको। Vegetable oil made from seeds and fruits of many plants growing all over the world, यानी वेजिटेबल से सब्जियों, सब्जियों से तेल जो है निकाले जाते हैं, किसके, फ्रॉम सीड से, बीजों से, फलों से और पौधों के, पौधों को उगाने के लिए पूरे संसार में, पूरे संसार में तेल बनाने के लिए इनका उत्पाद किया जाता है। From tiny schemes seeds to big, यानी कि बीजों को, बीजों से, बीजों के लिए ये स्कीम योजनाएं एक छोटी सी योजनाएं होती हैं। जूसी कोकोनट यानी कोकोनट, अ, नारियल से, नारियल से भी बनाया जाता है। Oil produced from cotton oil जो है तो ऑयल क्या होता है हमारा, ऑयल वाले जितने भी तैलीय पदार्थ होते हैं produce from cotton seeds, cotton seeds यानी कपास का जो बीज होता है उससे बनाया जाता है, ग्राउंड नट से बनाया जाता है, मूंगफली से बनाया जाता है, सोयाबीन से बनाया जाता है, सनफ्लावर से और सूर्यमुखी से बनाया जाता है। Olive oil used, olive oil used for cooking, olive oil का जैतून के तेल का प्रयोग भोजन के लिए किया जाता है, सलाद ड्रेसिंग के लिए जाता है, सलाद के लिए भी किया जाता है। Olives are shaken from the trees and gathered up usually to hand. इनको ऑलिव को जो होता है, जैतून को जो हाथों से इनका कलेक्शन, इनको इकट्ठा, इनके पेड़ों से, इनको पेड़ों से सुखाया जाता है और इनको हाथों से कलेक्ट किया जाता है। The olives are ground, the olives are, uh, ground to a thick and paste which the spread into special mats. इससे एक स्पेशल मैट में इनको क्या किया जाता है, इनका पेस्ट बना करके पतला करके इन्हें सुखाए हुए उसमें रखा जाता है। Then the mat, Are laid up on the pressing machine which will gently squeeze them to the produce olive oil. तब तरह से इस तरह का जो उसका मैट बनाया जाता है उसे एक मशीन में डाला जाता है और मशीन से ही इनके तेल को निकाला जाता है। इस तरह से आपका जो पैराग्राफ है कंप्लीट होता है। इसी तरह के पैराग्राफ आपके एग्जाम में आने वाले हैं, जिनमें से आपको ब्रैकेट में दिए जाएंगे, ब्रैकेट में कुछ वर्ब्स होंगी जो इनकरेक्ट होंगी, आप उनको करेक्ट करना है और इसी तरह से बना करके आपको लिखते पढ़ते चलना है। तो बच्चों, आपको ये Session कैसा लगा हमारे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, लिखिएगा ज़रूर आप और समझने का प्रयास करिएगा और जहाँ ना समझ में आए उसे पूछने का भी प्रयास करिएगा। For watching this video, thanks, thanks a lot.